अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा। हमारा इल्म रियाज़ी का सबक नंबर तेरह, मुसल्लसों की मुतमासिलत तो ये सबक जारी है, जिसमें मुसल्लसों की मुतमासिलत की आजमाइशें, जिसमें हम ऊपर दर्ज पाँच आजमाइशों का पाँच आजमाइशों की मालूमात ले चुके हैं। वो पाँच आजमाइशें कौन सी है? नंबर एक, ज़िल ज़ा ज़िल आजमाइश। नंबर दो, ज़िल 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 आजमाइश। नंबर तीन, ज़ा ज़िल ज़ा आजमाइश। नंबर चार, ज़ा ज़ा ज़िल आजमाइश। और नंबर पाँच, वितर ज़िल आजमाइश। जिसमें से हम दर्ज बदर्ज एक के बाद एक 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 करके आजमाइशें सीखेंगे। जिसमें पहली आजमाइश है हमारी ज़िल ज़ा ज़िल आजमाइश। अब इन आजमाइशों के मुताले के पहले हमने मुताबिकत क्या होती है ये सीख चुके हैं। उसके चलते हमें और एक चीज़ यहाँ पर पता हो चुकी है कि यहाँ पर इस तरीके के जो निशानात होते हैं, ये या तो फिर ऐसे या ऐसे लाइंस पर यानी खतूत पर जो लगाए जाते हैं वो मुतमासिल अज्जा है ये दिखाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो इन्हीं अज्जाओं का इस्तेमाल करते हुए हम यहाँ पर तीन मखसूस अज्जा का इस्तेमाल करके मुसल्लसों को या दिए गए दो मुसल्लसों को मुतमासिल दिखाएँगे। जैसे हम यहाँ पर पहली आजमाइश की तरफ बढ़ रहे हैं, ज़िल ज़ा ज़िल आजमाइश। ज़िल से मुराद ज़िला, ज़ा से मुराद जाविया और ज़िल से मुराद ज़िला, जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं साइड, ज़िला यानी साइड, ज़ा यानी जाविया यानी एंगल और ज़िल यानी साइड, और आजमाइश को टेस्ट कहते हैं। इसी को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, S A S test, S A S test. अब इस टेस्ट यानी आजमाइश का मुतालिया करते वक्त हम यहाँ पर दो मुसल्लस पर गौर करेंगे। दो मुसल्लस आपके सामने बने हुए हैं, जिनका नाम मैं देता हूँ ए बी सी और इसको मैं नाम देता हूँ एक्स वाई जेड। अब इन दोनों को, इन दोनों मुसल्लसों को मुतमासिल दिखाने के लिए हमें यहाँ पर तीन अज्जा इस मुसल्लस के और तीन अज्जा इस मुसल्लस के मुतमासिल दिखाना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमें अगर दिया जाए एक निशान ऐसा जो यहाँ पर ऑलरेडी रेड कलर से है, यहाँ पर भी रेड कलर से है, ये मुसल्लस में ये ज़िला ग्रीन कलर से है, उसका नज़ीरी ज़िला यहाँ पर ये ग्रीन कलर से है, ये मुसल्लस में ये ज़िला ब्लू कलर से है, उसका नज़ीरी ज़िला दूसरे मुसल्लस में ब्लू कलर से। अगर कलर वाज़े ना होता हो या ब्लैक एंड वाइट अपनी बुक्स होती है, उसमें कलर नहीं दिखाए जाते, जबकि इस तरीके से निशानात की मदद से हम उनको मुतमासिल दिखा सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर ये निशान दोनों तरफ लगाए गए हैं, यानी ये दोनों अज्जा मुतमासिल है। हम इनकी तस्दीक पट्टी की मदद से नाप कर भी कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, यहाँ पर तकरीबन ये दो सम का दिखाई, पाँच सम का दिखाई दे रहा है। उसी तरीके से ये भी एक्स वाई इस मुसल्लस में ये भी पाँच सम का दिखाई दे रहा है, यानी ये दोनों अज्जा कैसे है, मुतमासिल है, बराबर। इसी तरीके से हम अब दूसरे अज्जा पर गौर करेंगे। दूसरे अज्जा में गौर करते वक्त यहाँ पर हमें फिर एक ज़िला, ये देखिए यहाँ पर ये निशान मैं यहाँ पर लगाया और यहाँ पर भी बिल्कुल वैसे ही निशान लगाया। जिस तरीके से हमने पट्टी से नाप कर इन दोनों को यकसा है या नहीं उसकी तस्दीक की है, वैसे हम यहाँ पर भी चेक करते हैं। यह है छः इशारिया पाँच सम और ये भी है यहाँ पर छः इशारिया पाँच सम, यानी ये दोनों, ये मुसल्लस में दो अज्जा दो अज्जा जितनी पैमाइश के ज़िले हैं उसी तरीके से उसके नज़ीरी मुसल्लस में ये दो अज्जा यहाँ पर मुतमासिल है। अब इन दोनों अज्जा को शामिल करने वाला ज़ाविया, जैसे हमारे यहाँ पर नाम में लिखा हुआ है ज़िल ज़ाजिल, यानी दो ज़िलों के दरमियान में ज़ाविया, उसी तरीके से यहाँ पर हम मुसल्लसों में भी वैसे ही ढूंढेंगे, दो ज़िलों को शामिल करने वाला ज़ाविया। ये कंसेप्ट यहाँ पर आपको जहन में रखना है, क्योंकि एक आजमाइश हमारी और ऐसे आने वाली है कि जिसमें ज़ाविया यहाँ पर मतवातिर रहेगा। अभी यहाँ पर ज़ाविया का है दरमियान में है, है ना, तो यहाँ पर हम एक ज़ाविये का निशान और लगाते हैं। ज़ाविये का निशान हम यहाँ लगाते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ मैंने ये निशान लगाया और यहाँ पर एक निशान लगाया। अभी निशान लगाने के बाद हम इनकी पैमाइश तस्दीक करते हैं। ज़रूरत नहीं है हमें कभी तस्दीक करने की, सिर्फ निशानात की बिना पर मुतमासिल दिखाना है, लेकिन इन फ्यूचर अगर किसी के मन में कोई डाउट हो तो हम वो तस्दीक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इसको हमने रख कर देखे प्रोटेक्टर यानी चांदी की मदद से, तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है आपको, पचपन दर्जा दिखाई दे रहा है। उसी तरीके से देखिए हम दूसरे मुसल्लस पर भी दूसरे मुसल्लस पर भी यहाँ पर रख कर देखते हैं तो पता चलता है हमें कि ये भी पचपन दर्जे है। ठीक है, हाँ, यानी हमने यहाँ पर तस्दीक भी कर चुके कि यहाँ पर मुसल्लस के जो इज़ला और ज़ाविये है वो एक दूसरे के ऑलरेडी मुतमासिल है। अब हमें यहाँ पर लिखना किस तरीके से है कि ये दोनों मुसल्लस एक दूसरे के मुतमासिल है, क्योंकि अगर तुमसे पूछा जाए कि कौन सी मुताबिकत और किस वजूहात की बिना पर या किस आजमाइश की बिना पर ये दोनों मुसल्लस मुतमासिल है तो हमें वहाँ पर आना चाहिए। अब इन दोनों मुसल्लसों के अज्जा को हम समझने के बाद मुताबिकत की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमें पहले लिखते वक्त ऐसे लिखना है, मुसल्लस ए बी सी और मुसल्लस एक्स वाई जेड में। यहाँ पर अभी हमने सिर्फ मुसल्लसों के नाम लिखे, मुताबिकत तय नहीं किए। अब इन दोनों मुसल्लसों में हम फ़र्ज़ करते हैं मुताबिकत, फ़र्ज़ किया, ये लिखना ज़रूरी नहीं फ़र्ज़ किया, हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। हाँ, फ़र्ज़ किया मुताबिकत ए बी सी, यानी मुताबिकत से मुराद क्या है, पहले मुसल्लस को हम जिस तरीके से पढ़ेंगे उसी के मुताबिक दूसरे मुसल्लस को पढ़ना है। ये हम पिछली स्लाइड में, पिछले वीडियो में हम सीख चुके हैं। तो यहाँ पर हम इसको अगर ऐसे पढ़ रहे ए बी सी, यानी ये जाविये के बाद ये ज़िले का नाम आ रहा है, देखो यहाँ पर यकसा निशानात वाला ऐसे नहीं जा रहा है, ए बी के बाद ए के बाद बी, यानी ये क्या ये ज़िला आ रहा है पूरा, ये ज़िला नहीं आ रहा है। इसलिए हम यहाँ पर जब ए बी ये ज़िला ले रहे हैं तो यहाँ पर भी कौन सा लेना है, यही रेड वाला लेना है, एक्स वाई और फिर उसके बाद जेड। यानी हम क्या लेते हैं यहाँ पर ए बी सी की मुताबिकत एक्स वाई जेड। अब ये मुताबिकत हमने ले लिए। अब इसकी बिना पर, हम्म, अब ये मुताबिकत फ़र्ज़ कर चुके हैं हम, इसकी बिना पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर उनके इजला और जावियों को मुतमासिल लिखेंगे। यानी यहाँ पर हम पहले मुसल्लस में अगर हमने यहाँ पर ए बी सी लिखे हैं तो तमाम इजला तमाम जाविये पहले मुसल्लस ए बी सी के ही आएंगे हमेशा, उसके बाद में इधर के साइड में हमेशा एक्स वाई जेड के आएंगे। तो हम यहाँ पर लिखते हैं ज़िला ए बी मुतमासिल है ए बी, उसका नज़ीरी ज़िला यानी ज़िला एक्स वाई के मुतमासिल है। उसी तरीके से अब हम यहाँ पर जाविया भी ले सकते हैं, पहले ज़िला भी ले सकते हैं, तरतीब कोई ज़रूरी नहीं है। आजमाइश के अंदर यहाँ पर शक्ल में तरतीब ज़रूरी है, लिखते वक्त तरतीब अगर तुम्हारी ऊपर नीचे होती है तो उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। तो हम यहाँ पर अब जाविया लेते हैं, जाविया बी ए सी मुतमासिल है जाविया वाई एक्स जेड के। यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो मुताबिकत हमने लिखे हुए उसी मुताबिकत के तहत यहाँ पर पहले ये मुताबिकत से जाविया लिए तो दूसरे मुसल्लस में भी, नज़ीरी मुसल्लस में भी उसी मुताबिकत से जाविया लेना है। जैसे ऐसे घुमा रहा हूँ मैं यहाँ पर बी ए सी है ना, तो उसी तरीके से यहाँ पर भी लेना है वाई एक्स जेड। वैसे तुम ये नाम भी उसको मुतमासिल ले सकते हैं जेड एक्स वाई, लेकिन मुताबिक से बात चल रही है तो यहाँ पर यही लेना है वाई एक्स जेड। ठीक है, उसके बाद हम तीसरे ज़िले की ओर बढ़ते हैं। तीसरा ज़िला कौन सा है, ए सी है ना, पहले वाले मुसल्लस में, यानी ज़िला ए सी मुतमासिल है ज़िला वाई जेड के। अब यहाँ पर हमें तीनों अज्जा मिल गए, पहले मुसल्लस के तीन अज्जा और दूसरे मुसल्लस के तीन अज्जा हम यहाँ पर मुतमासिल दिखा चुके, इसलिए अब हम डायरेक्ट ले सकते हैं कि ज़िल ज़ा ज़िल, ज़िल ज़ा ज़िल आजमाइश से मुसल्लस ए बी सी मुतमासिल है मुसल्लस एक्स वाई जेड के। यानी यहाँ पर हमने ज़िल ज़ा ज़िल आजमाइश को पहले मुताबिकत फ़र्ज़ किए, शक्ल में एक मुसल्लस में तीन मखसूस अज्जा को उसके नज़ीरी मुसल्लस में तीन मखसूस अज्जा के मुतमासिल है या नहीं इसकी तस्दीक किए, फिर उसके बाद उनके अज्जा यहाँ पर लिखे, उसके बाद कौन सी आजमाइश वाज़ेह हो रही है उस आजमाइश को लिखे, उस बिना पर ये दोनों मुसल्लस एक दूसरे के मुतमासिल दिखा दिए। हम्म, शुक्रिया।